बढ़ सकते हैं गेहूँ के दाम। जी हाँ, कहते हैं कि युद्ध किसी के लिए फायदेमंद नहीं होता। ऐसा ही कुछ रूस यूक्रेन के बीच जारी टकराव के कारण भी हो रहा है। अनुमान है कि इस संघर्ष का खामियाजा सारी मानव जाति को झेलना पड़ेगा। ऊपर से सूखा और जलवायु में आता बदलाव समस्याओं को भड़काने में आग में घी का काम कर रहा है। इस युद्ध के कृषि और खाद्य कीमतों पर पड़ते असर को लेकर सोमवार 19 सितंबर 2022 को एक नया अध्ययन जारी किया गया है, जिसके निष्कर्ष बताते हैं कि इस संघर्ष के कारण अनाज की कीमतों में भारी वृद्धि हो सकती है। इतना ही नहीं, इसकी वजह से अन्य देशों पर जो उत्पादन का दबाव पड़ेगा और भूमि उपयोग में बदलाव आएगा, उसके चलते ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन उत्सर्जन में भी भारी वृद्धि हो सकती है। वैश्विक आंकड़ों को देखें तो रूस और यूक्रेन दोनों दुनिया के लिए ब्रेड बास्केट हैं, जो सम्मिलित रूप से वैश्विक गेहूँ सप्लाई में करीब 28 फ़ीसदी का योगदान देते हैं। लेकिन जिस तरह से रूस ने काला सागर के बंदरगाहों की नाकेबंदी की है और मास्को पर खाद्य निर्यात को लेकर प्रतिबंध लगाए हैं, उसने खाद्य कीमतों में अल्पकालिक वृद्धि के साथ साथ भुखमरी के संकट को कहीं ज़्यादा गंभीर होने की संभावनाओं को जन्म दे दिया है। इन प्रभावों को समझने के लिए अमेरिका के शोधकर्ताओं ने विभिन्न परिदृश्यों को देखते हुए आने वाले 12 महीनों में गेहूँ और मक्का की कीमतों पर इस संघर्ष के संभावित प्रभावों का एक मॉडल तैयार किया है। जर्नल नेचर फ़ूड में प्रकाशित इस अध्ययन के नतीजे दर्शाते हैं कि यदि रूस अपने अनाज निर्यात को आधा कर देता है और यूक्रेन से होने वाले निर्यात में कमी आ जाए तो इससे वैश्विक स्तर पर गेहूँ की कीमतों में सात दशमलव दो फ़ीसद की वृद्धि हो सकती है। इतना ही नहीं, इसकी वजह से मक्के की कीमतें भी चार दशमलव छह फ़ीसद बढ़ जाएँगी। शोध में यह भी सामने आया है कि यदि भारत सहित अन्य अनाज निर्यातक देश कदम उठाते हैं तो वे अनाज की इस कमी को पूरा कर सकते हैं। हालाँकि इस बारे में शोधकर्ताओं का कहना है कि जब तक निर्यात पर प्रतिबंध जारी रहेगा, कीमतों में वृद्धि होती रहेगी। Bureau report, market times TV.